आप देख रहे हैं विशारत टाइम्स कॉंग्रेस रीडर उत्तव्य सरकार की पूर राजमंत्री अमिता सिंग ने आगामी लोगसवा चुनाओ को देखते वे समाज के गुद्धी जीवी वर्ग को लेकर एक मोहिम शुरू की है अमिता सिंग ने काया कि भारत की बहुत दिक परतिभा का पूरी दुनिया लोहा मानती है और समाज और राष्ट की तरक्की में बुद्धी जीवीयों का एहम किरगार रहा है लेकिन कहीं न कहीं अपने देश में अधितर मुद्जीवियों की सियासत में अहम हिस्सेदारी नहीं है रविवार शाम अमितासिन नियोडा के होटल पार्क ने बहुत धीक परतिभा पर आयोजीत एक कारेकरब में बोल लहीं थी उन्होंने का आप में से बहुत से पढ़े लिखे लोग देश की स्वस्त राजनीत में योगदान करना चाहते हैं लेकिन सही मंचिना होने के कारव यह संभव नहीं हो पाता अब कॉंग्रेस एक ऐसा फोरूम है जिसके माध्यम से पढ़ा लिखा वर्ग देश के लिए मुक धारा में जोकर अपने मार्टों योगदान को दे सकता है मिस्टर सामबाद जो प्रबासिडर है पाकिस्तान में अन्य देशों में आज उनकों हम लोगों ने गेस्ट के लिए और उनकी जो चर्चाएं को आज स्विशे पर प्रपाश दाना है वो सब्सक्ते लिए के जोड़ित है जो बात ही रगी में वह से इंफलेक्श हुए पास के लिए लोगों के किस तरह के सबालात रहे हैं आप शायद यहाँ पर वहें होंगे लोगों में बहुत सारे अंधित्रकार के प्रश्ट के देश के बारे में हमारे प्रप्रप्रश के बारे में हमारे प्रप्रश के बार इस वम वे पर याझ भरत्रे और गोЗ कि समय समत्य घिर रहे हैं? तो आप बहुता तरह पूट क्यों हैं? इसे कहन בעब आप ठीक से देख नहीं नहीं थी जब समय हैं अगर आप देख रहे होते हैं जर्शनीर पना नियुक्त प्रणसे को लिक आप इसके बादने हैं कि देश की फडोसियों के साथ कैसे कुछ सम्मन्थ हो कैसे हम उनको डील करें एजन्द आता है उस पसके डिसर्स की तरह किसकी रणनी देखी है कि मोधी को गिराना है भाजपा को हडाना है और हम उसमें सफल होगे हम पूरे देश में मागड़न दर जाते हैं जितने पार्टी कि लोग होई कर्था हों और मोधी सरकार इस देश के हित्त में नहीं है देश का बड़ा हुआ है इसलिए उनको जाना चाहिए और वो जरूर जाएंगे 2019 में क्या स्टेजी आपको हमारी स्टेजी यही है कि भाजपा को हटाने की स्टेजी चुनाओं में सभी पार्टी हैं कैसे चुनाओ लड़ा जाता है कैसे जिंदा होता है कैसे परचार होता है सब जानते हैं हमारे सामने गोल रिखी है कि देश के हित्त में मोधी सरकार नही निए कर पाएं मोधी ने आते ही 14 में जितनी बाते कहीं थी एक नहीं किया तेश के अहित के जितने काम थे वो सारे कि इन्हों ने जितनी रीत नीत अपनी बनाई वो सब इनकी कोई नहीं थी इन्हों नाम बदला रैपिंग अच्छी की परचार अच्छा किया और कि बाद देख ली है और जंता दुबारा इसी गल्टी लिए निए नारेंद मोधी जी प्रधान मंत्री बनने के लिए प्रधान मंत्री बनने हैं आगे भी प्रदान मंत्री बनना चाहते हैं और देश उनको नहीं बनाने चाहते हैं कि अधिक्या बनने वाद आज हमारा आपके प्रोश्चियों से क्या रिष्टा है हम कैसा काम ढहां कर रहे हैं कैसे हमारी सबी है कैसे हमारी आर्थिक इस्थिती है यह सब आप सब को पता है जो आपकी इस्थिती है यह मैं मानता हूँ इसमें भी बदला है मैं अपने जीमन काल में 76 से आज तब देख रहा हूँ लोग भी बदले हैं, राजबीग लीडर भी बदला है हमारी सोच भी बदली है, हमारी वरियटाय काल्थ आज हम भले विदेशी दोरे बहुत परसे सा Crist, लiguous क्या हम अपने मित्व देशों के अपने परोशी देशों के संब्द संक्र्थ उनका विकाद हमारा विकाद आधारित है यह हमारी सब याधारित मुझे रच्छा है कि आज आओ शक्ता यह है और हम अपने सभी यह सब्सक्राइब करें कि बहुत आशा करते हैं कि हम कितना कर पाएं आजादी के बाद हम कहां तक पहुंच पाएं ऐसा मेरा मानना नहीं कि मैं बहुत ही बहुत ज़्यादा नेगटिव हो इस मामले में हम जहां थे उससे बहुत आगया हैं लेकिन हम इससे कहीं ज़्यादा जा सकते हुआ हमारे फौच के सम्माने तधिकारी भी आँ होंगे चीन और पाकिस्तान हमारी ग्लैरी हमारी स्ट्रडीजी हमारी नीज हमारे सभी और तौड तरीके उनकों निगाह में रख करके बनाई जाते हैं झाल झाल